Seeds, Fertilizer and pesticide dealer के लिए एक चोटा सा इसे model है, इससे क्या होगा, उसके business जो रहता है न, so, वो dealing करता है, seeds, fertilizer को कोई business का, so, वो सभी dealing करते रहते, लेकिन जब accounting बात आता है न, तब आके उसको divide करके देखन देखना पड़ता है, जैसे seeds को सभी separate orchards, fertilizer को सभी separate orchards, इस तरह से वो divide करने के बाद उसे sale करना पड़ता है, same to same, ऐसे हमने एक चोटा सा model create किया है, इसमें जो है न, चोटा सा कूबिया है तो उसको भी quick sale option होता है, मतलब जो dealer को है न, जब entry करते हैं वक्त एक option मिलता है, वहाँ पे वो entries अभी करता है, seeds, fertilizer और pesticide, जैसे वह entry करने के बाद उसे save करता है, so automatically tally decide कर देता है कौन सा वो चर्क इसमें जाना है, weeds में जाना है या fertilizer में जाना है या pesticide में जाना है, इस तरह से एक fertilizer और अग्रो dealer का, जो यह स्तिनों में और और कुछ micronutrient और agriculture का equipment sale करते है, उस वो भी dealers के लिए एकास करके model बनाया है, agro dealer model, चलिए one by one उसे एक बार step by step इसे देख लेंगे, हमने यहाँ पर एक demo company बनाया है, सब सब पहले मैं आपको इस stock का समरी दिखा देता हूँ, आपको इस तरह से या अलग से आपको खुद का देशे जैसे पेस्टिसाइड फटलेजर ऐसे मैंने क्या किया हूँ, यहाँ पर बयो पेस्टिसाइड 18 परसेंट बयो प्रोडक्ट और chemical पेस्टिसाइड फटलेजर 12 परसेंट 5 परसेंट metronutrient और गने इस ते हर किसी का में इना separate separate एक ग्रूप बना दिया है, इस ग्रूप में अंदर जो हर एक stock item है, सो उसका unit of measure unit में रख दिया है, सो यह रही stock का section, जो सबसे यहाँ पर हमारे जो कास हैना quick sale, so presently हमारे date आके 29 जैसे मैं इसके अंदर quick sale के अंदर में entry करता हूँ न, सो automatically current date 29 March को आ गया है, so current date को automatically set हो जाता है, और यहाँ आने के बाद मैं एक-एक product को select करता हूँ, जैसे देखे पहले वाला लिया मैंने, तुरंती मुझे पूचेगा यह कौन सा golden से लेना है, so यह एक special form है, तो यह की screen के अंदर सभी आपको दिख जाएगा, यहाँ पर उस pesticide का कौन सा batch में ले रहे, batch का ले रहे हो, so उसका batch का expari rate पी यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर grow more लेता हूँ, यह grow more आके फट लेजर है, so यहाँ पर गोड़ॉन लेता हूँ और यहाँ पर primary batch और यहाँ ने के बाद यह बर select किया और एक मैंजे seeds का option लेता हूँ, यहाँ अपर seeds का भी ले लिया और यहाँ पर batch भी आहाँ पर ले लिया और यहाँ अने के बाद, so 350 रुपीस यहाँ पर मैंने दा के, so यह त्री आइटम, so त्री आइटम अलग-अलग है, मतलब एक पहला वाला pesticide दूसरा वाला fertilizer और तीसरा वाला seeds है, अब जो है ना जैसे आने के बाद यहाँ पर पूचेगा credit या cash transaction या credit transaction, so अगर cash हुआ तो आपको cash ledger पूचेगा, और credit हुआ तो आपको credit का party किस party के नाम पार्टी नाम बग रहे, फिलार में cash में जरक देता हूँ और यहाँ पाने के बाद, यहाँ पर customer का mobile number यहाँ पर मैंने mention कर दिया, जैसे मेरे number डाल देता हूँ, so यहाँ पर customer का जो है ना already store हुआ रहता है, so इसका जो video है ना मैं अगले part में दिखा देता हूँ, और जैसे मैंने select कोने के बाद आधर card क्या है, यहाँ पर मेरे 2050 रुपीज यहाँ पर मल गया है, यह से मैंने hit enter करता हूँ ना, so यह पहले का screen जो है न, so इससे invoice, आधा invoice में मुझे इस तरह से दिखेगा, दिखे यहाँ पर मेरा जीएशी नंबर, fertilizer, seeds और license नंबर, और original language में भी हम यहाँ पर लिख सकते हैं, और logo वगेरा, और कौन सा farmer से मैंने लिया था, even though cash bill है, लेकिन farmer का नाम, यहाँ पर आ गया pesticide का, एक ही bill, मतलब यह pesticide invoice, पहले आप लोगा नीचे, so इसके होते ही, next to निकलेगा, हमारा fertilizer का, fertilizer का यहाँ पर आ गया, fertilizer grow more आ गया, और उसके होने के बाद, seeds वाला आ गया, seeds वाला, यहाँ पर seed का 0% है, so इसका taxic calculation नहीं हुआ, इस तरह से, जो quick sale है ना, हर किसी का separate separate bill निकाल के, डाल देते हैं, अई सही हमने, day book में जाके देखने के बाद, आपको मिलेगा के, separate separate orchards बन गया है, देखे fertilizer का fertilizer अलग बन गया, pesticide का pesticide अलग बन गया, और seed का नीचे CGST, HGST का भी, separate separate divide होज़ गया है, इस तरह से, यह quick sale आके, आपको single screen का transaction पे, अलग-अलग orchard create करके दे देता है,